हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं कमलेश SAFAL ACADEMY में एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं Ratio Proportion का क्लास नंबर है आपका नाइन, ठीक है। इसमें जो आज बात होगा वो होगा, आपको देख रहे होंगे यहाँ लिखा हुआ है कि mixture based question. Actually mixture और एलिगेशन अलग चैप्टर है, उसका अलग से वीडियो बनेगा, उसका भी कम से कम आपको आठ दस वीडियो मिलेगा, ठीक है। ये मिक्सचर बेस्ड क्वेश्चन इसलिए लिखा गया है क्योंकि आपने देखा होगा ऐसा क्वेश्चन कि 120 किलोग्राम के मिश्रण में चीनी और नमक की मात्रा इतनी है या कॉपर और जिंक की मात्रा इतनी है, मतलब इस टाइप क्वेश्चन को हम लोग यहाँ हेडिंग डाल दिए हैं कि मिश्रण पर आधारित क्वेश्चन आज बात करने वाले हैं, ठीक है। इसमें भी दो लेवल का क्वेश्चन आता है। एक तो आता है कि इस टाइप का क्वेश्चन कि 120 kg of a mixture having copper and zinc, ठीक है। तो इस वीडियो में हम लोग एक टाइप बात करने वाले हैं, यानी कि इसका जितना भी टाइप क्वेश्चन होगा वो हम लोग बात करने वाले हैं। इसका नेक्स्ट वीडियो जो क्लास नंबर टेन होगा वो आप जरूर देखेंगे क्योंकि इसका डबल लेवल उसमें आएगा, जो बढ़िया क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सब, ठीक है। तो दिया हुआ है कि 120 kg of a mixture having copper and zinc are in the ratio five is to three. सबसे पहले जब भी ये क्वेश्चन आता है तो आपको क्या करना है कि 120 किलोग्राम, मान लो कि एक बर्तन में, एक ही बर्तन में मिक्सर मिक्सिंग किया हुआ है 120 किलोग्राम, ठीक है। हम ये मान लेते हैं इसमें पूरा मिक्सचर जो है दिया हुआ है कितना है, 120 किलोग्राम है, जिसमें दो मात्रा है, क्या, कॉपर और जिंक का। तो ये बोल रहा है कि पहले ये तो पता करो कि कॉपर कितना है और जिंक कितना है, यानी 120 किलोग्राम में कितना कॉपर है और कितना जिंक है। तो सबसे पहले इस क्वेश्चन में तरीका हम लोग ये बताते हैं कि जब कभी भी इस टाइप का क्वेश्चन आता है सबसे पहले आप कॉपर और जिंक जो दिया हुआ है क्वेश्चन में इसको आप पहले सेपरेट कर लो, उसके बाद आगे बढ़ेंगे हम लोग, ठीक है। तो 120 kg of a mixture, अब मैं इसको जरा क्या कर रहा हूँ, मिटा रहा हूँ, और देखिए इसको कैसे बनाएंगे। अगर आपको ये बोला जाए कि 120 kg को पाँच Ratio तीन में ब्रेक करना है, पाँच Ratio तीन में, ये है कॉपर और ये है आपका जिंक, क्लियर। तो आपको प्रीवियस में बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे बता रहे हैं कि अगर बारह हज़ार रुपये को तीन परसेंट में बांटना है, वही सेम चीज़ है, ये तीन परसेंट में बांटना है ए बी और सी में, ये मान लेते हैं ए, ये मान लेते हैं बी और ये मान लेते हैं सी। इसका अनुपात दिया हुआ है दो अनुपात तीन अनुपात सात, तो ए का हिस्सा क्या होगा, तो आपको मैंने बताया था कि सात तीन दस और दो बारह, बारह यूनिट कितने के बराबर, बारह हज़ार के बराबर है ना। बारह यूनिट कितने के बराबर होगा, बारह हज़ार के बराबर होगा। एक यूनिट कितने के बराबर होगा, एक हज़ार के बराबर होगा। तो ए को कितना मिलेगा, दो हज़ार, बी को कितना मिलेगा, तीन हज़ार, सी को कितना मिलेगा, सात हज़ार, क्लियर। तो ये डिस्ट्रीब्यूटर वाला पार्ट हमने बता रखा है, तो ये कोई नया चीज़ नहीं है। आपको क्या करना है, पहले इसको बांटना है। तो आठ यूनिट, आठ यूनिट कितने के बराबर, 120 किलोग्राम के बराबर, क्लियर। तो एक यूनिट कितने के बराबर, 15 किलोग्राम के बराबर, एक का मतलब डिवाइड होता है। अब अगर आपसे ये पूछेगा कि कॉपर कितना किलोग्राम है, तो आप कॉपर में इसको मल्टीप्लाई कर दो, पंद्रह गुने पाँच ये हो जाएगा पचहत्तर किलोग्राम, ठीक है। और जिंक कितना किलोग्राम है, तो 15 में 3 से मल्टीप्लाई कर दो तो हो जाएगा आपका 45 किलोग्राम। अब मेरे पास ये पता चल चुका है कि 120 किलोग्राम में से 75 किलोग्राम कॉपर था और 45 किलोग्राम क्या था, जिंक था। अब आगे पढ़ेंगे कि if 10 K G zinc are added, अब एडेड किस में, तो 10 K G zinc are added, तो बोल रहा है कि 10 किलोग्राम जिंक अगर और मिला दिया जाए तब इसका Ratio क्या होगा, यही क्वेश्चन पूछ रहा था। तो हमने क्या किया, सिर्फ जिंक में ऐड किया। कभी कभी क्या बोलता है कि if 10 K G zinc are added and 5 K G copper are removed, तो आपको 5 यहाँ माइनस कर लेना। मतलब इसके बाद जो भी स्टेटमेंट होगा वो आप अगर एडेड बोलता है जिसमें तो उसमें प्लस करेंगे, रिमूव बोलता है तो आप माइनस करेंगे। अगला क्वेश्चन रिमूव वाला आने वाला है, ठीक है। तो 45 और 10 कितना हो गया, ये ये हो गया आपका 55। इसको आप कट कर लो, 5 से कटेगा ये 15 और ये कटा कितना 11। आंसर is 15 ratio 11। तो कहने का मतलब ये क्वेश्चन जब भी एग्जाम में आएगा तो आपको सबसे पहले क्या करना है, कॉपर जिंक को सेपरेट करना है। अगर मिल्क और सॉल्ट का Ratio दिया हुआ है तो मिल्क और सॉल्ट को पहले अलग करो, कितना किलोग्राम मिल्क है कितना किलोग्राम सॉल्ट है, है ना। फिर उसके बाद एडेड बोलता है जिसमें उसमें ऐड कर दो, नया Ratio आपका आ जाएगा। आंसर is B, ठीक है। अभी हम लोग बात करते हैं इसका सेकंड क्वेश्चन जिसमें दिया हुआ है रिमूव्ड का, एक हो गया एडेड का, एक होगा रिमूव्ड का। फिर हम लोग टाइप चेंज करेंगे। दोस्तों हमने सेकंड क्वेश्चन लिखा हुआ है, ठीक है। जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं कि जो प्रीवियस हमने क्वेश्चन कराया था उसी के बेस पे है। अच्छा, सबसे पहली बात तो ये कि जब कभी भी आप वीडियो देखते हैं तो आप शुरू से लेकर के लास्ट तक बने रहेंगे तभी आपको सब कुछ समझ में आएगा। क्योंकि मेरा जो क्लासेज होता है आप अगर देखें देखते होंगे सही से तो आप देखे होंगे पहला क्लास होता है बिल्कुल बेसिक होता है, सेकंड क्लास उसका लेवल ज़्यादा होता है, मतलब हम लेवल के हिसाब से बढ़ाते जाते हैं। जैसे कि अभी आपको मैंने बताया कि मिक्सचर का मैंने क्वेश्चन कराना शुरू किया, ये तो बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है। इसका जो अगला लेवल आएगा वो इससे थोड़ा सा टफ होगा, तीसरा लेवल जो होगा वो पूरा टफ होगा। और मिक्सचर एलिगेशन जो होता है वो एक अलग चैप्टर है जो अलग से पढ़ाया जाएगा आपको। इसीलिए कोई भी वीडियो आप देखते हैं तो उसको एंड तक जरूर देखेंगे, तभी आपको अगला वीडियो समझ में आएगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट वीडियो को भी एंड तक देखिए, ये नहीं कि अब एक क्वेश्चन देखे चलो ये तो मुझे आता है अब आगे देखते हैं इसका क्या होता है। तो जब तक आप ये नहीं देखेंगे तो इसका नेक्स्ट वीडियो समझ में नहीं आएगा। देखिए क्यों बता रहा हूँ ऐसा, क्योंकि ये वीडियो में क्या दिया हुआ, इस, इस क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि सिक्सटी के जी मिक्सचर है जिसमें कॉपर जिंक का Ratio दिया है इतना, ठीक है। If six K G zinc is removed, अब जो अगला इसका टाइप आएगा उसमें क्या आएगा कि कितना किलोग्राम निकाल लिया जाए। अभी ये दिया हुआ है ना कि छः किलोग्राम निकाल लिया जाए, इसका जो अगला क्वेश्चन आने वाला है उसमें आपसे यही पूछा जाएगा, ठीक है। तो आप बोलोगे सर फिर दिया क्या रहेगा, आंसर दिया रहेगा, ये Ratio दिया रहेगा, आपको ये पूछेगा। तो जब तक आप सीधा नहीं समझोगे तब तक उल्टा समझ में आएगा नहीं, इसके बाद का क्वेश्चन वही आने वाला है। इसीलिए आप कोई भी वीडियो देखते हैं तो शुरू से लेके एंड तक बने रहेंगे और उसके बाद अगर नेक्स्ट वीडियो देखेंगे तो आपको मज़ा आएगा, ठीक है। और नोट्स तैयार करते जाएं, मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग नोट्स तैयार कर रहे होंगे, जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं उसको अच्छे तरीके से नोट्स बना रहे होंगे अगर आप सीरियसली एग्जाम देना चाहते हैं तो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सिक्सटी के जी मिक्सचर में आपका दिया हुआ है, तो सबसे पहले क्या करेंगे हम 60 किलोग्राम यहाँ पर लिखेंगे। मेरे पास दो डाटा है, कॉपर है और जिंक है। Ratio कितना दिया हुआ है, तीन अनुपात दो दिया हुआ है, ठीक है, यानी कि पाँच यूनिट जो है वो कितने के बराबर है, साठ किलोग्राम के बराबर है। ये काम मेंटली करना है, ये लिखने की जरूरत नहीं, यहीं पे डायरेक्ट पाँच यूनिट साठ के बराबर, एक यूनिट बारह के बराबर, तो हम डायरेक्ट यहीं से कर सकते हैं छत्तीस और चौबीस। क्लियर है, इतना टाइम लगाने की जरूरत नहीं है, हम समझाने के लिए आपको कर रहे हैं। ठीक है, तो एक यूनिट कितने के बराबर हो गया, बारह किलोग्राम के बराबर। अब तीन यूनिट कितने के बराबर होगा, तो ये हो जाएगा आपका कितना, छत्तीस किलोग्राम। बारह को तीन से हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई। दो यूनिट कितने के बराबर होगा, ये हो जाएगा आपका चौबीस किलोग्राम। अब आप देखेंगे तो छत्तीस और प्लस चौबीस हो गया आपका कितना, साठ। क्लियर। अब ये बोल रहा है कि if six K G zinc is removed, removed का मतलब होता है निकाल लिया जाए। अभी प्रीवियस क्वेश्चन था उसमें था एडेड, तो या तो दो ही तो क्वेश्चन इसमें बनेगा, या तो ऐड बोलेगा या रिमूव बोलेगा, या एक ही क्वेश्चन में दोनों मिक्स कर देगा कि इतना किलोग्राम जिंक निकाल लिया गया और इतना किलोग्राम कॉपर को ऐड कर दिया गया। तो बात वही है, दोनों का मिक्सअप भी आप बोलोगे तो इसके बाद मैं वो भी क्वेश्चन करवा देता हूँ। ओके, तो आइए छः किलोग्राम जिंक निकाला जाएगा तो हम जिंक में से क्या कर देंगे, छः को माइनस कर देंगे, बस मेरा आपका आंसर आ जाएगा। ये आपका Ratio है, ये यहाँ से यहाँ तक का, यानी ये हो गया छत्तीस और चौबीस में छः चला गया तो क्या हो गया अठारह, कैंसिल होके आपका आंसर कितना हो जाएगा टू Ratio वन। ये आपका हो गया सी नंबर आंसर। ठीक है, तो आपको अभी प्रीवियस क्वेश्चन जो मैंने बताया था उसमें था कि एडेड, सेकंड क्वेश्चन हमने क्या लिया, रिमूव। अब एक ऐसा क्वेश्चन लेते हैं जिसमें कि एडेड भी हो और रिमूव भी हो, मिक्स हो, फिर हम लोग क्या करेंगे, टाइप को चेंज। ठीक है दोस्तों, जैसे कि मैंने प्रीवियस क्वेश्चन में आपको बताया था कि अब दोनों में से क्या किया जाएगा, एक में से निकाला जाएगा, एक में एडेड किया जाएगा, जो मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया था। अभी तक पहला क्वेश्चन था कि रिमूव किया गया, दूसरे में हमने क्या किया था, ऐड किया था। ठीक है, अब क्या बोल रहा है क्वेश्चन में कि 80 litre of a mixture contains milk and water. ठीक है, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले लिखेंगे 80 लीटर। 80 लीटर में से दो चीज़ आएगा, एक आएगा मिल्क, दूसरा आएगा आपका वाटर। क्लियर। इसका Ratio कितना दिया हुआ आपका, तीन Ratio दो। मैंने आपको बताया था कि ये लिख रहे हैं आपको समझाने के लिए, आप डायरेक्ट यहीं से कर सकते हैं, मेंटली बनने वाला क्वेश्चन है। पाँच यूनिट 180 के बराबर, एक यूनिट कितने के बराबर, 16 के बराबर। तो हम डायरेक्ट देखिए यहाँ पे क्या लिख रहे हैं, पाँच यूनिट अस्सी किलो अस्सी लीटर के बराबर, एक यूनिट 16 लीटर के बराबर। इसका मतलब मिल्क मेरे पास कितना होगा, तो सोलह तीन हो गया आपका अड़तालीस लीटर। अगर वाटर की बात करेंगे तो सिक्सटीन टू जा कितना हो जाएगा, थर्टी टू लीटर। अब ये मेरे पास आ चुका है एग्जैक्ट क्वांटिटी मिल्क और वाटर का। अब जैसे जैसे वो बोल रहा है, अब बोल रहा है कि if six litre milk are removed, तो हम क्या करेंगे, इसमें से छः लीटर को माइनस कर देंगे। ठीक है, and six litre water will be added, और छः लीटर वाटर को क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। जरूरी नहीं है कि दोनों सेम होगा। अगर ये बोलता है कि सिक्स लीटर रिमूव्ड और फाइव लीटर एडेड, जैसे जैसे बोल रहा है आप वैसे वैसे उसमें प्लस माइनस आप करते जाओ। तो अगर इसमें से छः को हमने माइनस कर दिया तो ये आ जा आ गया आपका कितना, फोर्टी टू। क्लियर है।
और इसमें से अगर हमने छः को क्या किया, ऐड कर दिया, तो ये हो जाएगा आपका कितना, 38। यही तो पूछ रहा है ये कि अगर मिल्क में छः लीटर घटा दिया जाए, हटा दिया जाए या घटा दिया जाए, और वाटर में छः लीटर क्या किया जाए, ऐड कर दिया जाए, तो नया Ratio क्या होगा। अब इसको आप कट कर लेंगे तो ये हो जाएगा आपका इक्कीस और ये कितना हो जाएगा उन्नीस। आंसर is twenty one ratio nineteen. तो आपने ये देखा कि किसी भी लेवल का क्वेश्चन होगा, किसी तरीके से घुमाता है, तो आपको सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहला काम कि क्वांटिटी को क्या करो, पहले डिस्ट्रीब्यूट करो। यानी अस्सी लीटर क्या है, मिक्स किया हुआ है, एक बकेट में, एक बर्तन में अस्सी लीटर का मिश्रण है जिसमें मिल्क और वाटर मिक्स किया हुआ है। तो आपको बोल रहा है Ratio दिया हुआ है, Ratio का मतलब उसका क्वांटिटी का अनुपात दिया हुआ है। तो आपको क्या करना है, पहले इसमें से मिल्क कितना और वाटर कितना, तो सीधे डायरेक्ट पाँच यूनिट अस्सी, एक यूनिट सोलह, अड़तालीस, चौबीस, मतलब इतना करने के बाद हम चाहें तो यहीं पर डायरेक्ट कर सकते हैं। ये हो गया फोर्टी एट, ये हो गया आपका ट्वेंटी फोर। छः इसमें बोल रहा है कि हटा दिया जाए तो छः माइनस करो, तो लिखने की जरूरत नहीं है। और छः बोलता है इसमें क्या किया जाए, ऐड किया जाए। एक्चुअली सोलह दूनी कितना हो जाएगा, बत्तीस था आपका, और छः इसमें ऐड कर देंगे, बस हो गया आपका Ratio आ गया बयालीस और अड़तीस का, सीधे आप यहाँ पहुँच जाओगे। तो इस टाइप का क्वेश्चन बनाने के लिए कुछ लिखने की जरूरत नहीं है, आप मेंटली कैलकुलेट कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए ये जो मेथड है पाँच यूनिट इतने के बराबर, टेबल थोड़ा सा आपको आना चाहिए। अगर आपका टेबल फास्ट है तो आप मेंटली क्वेश्चन बना सकते हैं, इतना जगह की जरूरत नहीं है इसमें, ठीक है। तो ये था एक टाइप का क्वेश्चन। अभी हम टाइप करेंगे चेंज, जो आपको मैंने बताया था कि इसका रिवर्स टाइप आएगा। अब आपके पास Ratio दिया रहेगा और ये पूछा जाएगा कि कितना लीटर मिला दिया जाए कि Ratio इतना हो जाए, मतलब इसका रिवर्स टाइप आने वाला है। तो चलते देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। ठीक है दोस्तों, आपके सामने हमने क्वेश्चन लिखा हुआ है। जैसा कि मैंने पहले बताया था कि टाइप बिल्कुल चेंज है, उसका रिवर्स टाइप है। क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं। 85 केजी ऑफ अ मिक्सचर, यानी कि चौरासी किलोग्राम के मिश्रण में कॉपर और जिंक की मात्रा का अनुपात कितना दिया हुआ है, चार अनुपात तीन है। ठीक है, तो आपको मैंने बताया था कि आप यहीं से डायरेक्ट क्या करो, अब मैं लिखूंगा नहीं, यहीं से देखिए आप सात यूनिट कितने के बराबर, चौरासी के बराबर। ठीक, सात यूनिट हो गया डायरेक्ट चौरासी, एक यूनिट कितना हो गया बारह के बराबर। क्लियर है, इसका मतलब कॉपर कितना अड़तालीस। अब यहाँ डायरेक्ट लिख रहे हैं हम कॉपर और जिंक का अनुपात लिखना है। क्लियर, तो ये बोल रहा है कि कॉपर कितना हो गया आपका अड़तालीस, क्लियर, और ये कितना हो गया आपका छत्तीस। आपको ये पता चल गया होगा कि अगर हम इन दोनों को ऐड करते हैं तो 84 मेरा आ चुका है, इसका मतलब ये करेक्ट है। ठीक है, हमने क्या किया, पहले 84 केजी को फोर अनुपात थ्री में अलग अलग सेपरेट कर दिया कि मेरे पास कॉपर कितना था और जिंक कितना था। अब यही तो ये बोल रहा है कि how much zinc is to be removed, यानी कॉपर को बोल रहा है कि कुछ मत करो, इस जिंक में कितना और माइनस कर दिया जाए, ठीक है, कि इसका अनुपात कितना हो जाए, दो अनुपात एक हो जाए। अब आप देखिए यही क्वेश्चन बोल रहा है ना, इसका मतलब ये है कि जो मैंने प्रीवियस क्वेश्चन कराया था उसी का उल्टा पार्ट है ये। उसमें था Ratio दिया रहता था और कितना निकाला जाए वो रहता था। अब इसमें क्या बोल रहा है कि कितना निकाला जाए या कितना और ऐड किया जाए कि Ratio इतना हो जाएगा। इसका सबसे बेस्ट तरीका हम लोग बच्चों को ये बताते हैं कि ऑप्शन से बना के देखो, सबसे फास्ट होगा टू Ratio वन। तो अगर हम इसमें से 10 को माइनस करते हैं, ठीक है, इसमें से 10 को अगर माइनस करते हैं तो ये देखिए 48, 36 में से 10, ये पहला ऑप्शन हमने उठाया तो कितना होगा ये 26, टू Ratio वन नहीं आया। फटाफट माइनस करेंगे यानी कि पहला ऑप्शन आपका नहीं होगा। 11 माइनस करते हैं तो यहाँ पे 11 माइनस करेंगे तो ये तो 48 का 48 रहेगा, 36 में से 11 गया तो कितना हो गया आपका 25, ये भी नहीं आया, यानी कि ये ये 24 होगा तभी ये डबल होगा। यानी कहने का मतलब अगर ये टू Ratio वन की बात कर रहा है तो ये अगर 48 है तो इस 24 होगा तभी तो होगा ना। तो 24 बनाने के लिए अब इतना दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं है। 36 में से कितना माइनस करेंगे कि 24 होगा, तो 12 माइनस करने पे हो जाएगा 24। आंसर आपका सी हो गया, ठीक है। ये हो गया 48 Ratio 36 और माइनस हो गया 12। आप देखेंगे तो 48 Ratio कितना हो गया ये 24, ये आ गया आपका कितना टू Ratio वन, वेरीफाई आपका हो चुका है। तो इतना टाइम लगाना नहीं है। जब two ratio one, one ratio two होता है इसका मतलब उसका डबल, यानी कि टू Ratio वन का मतलब ये 48 है तो ये इसका आधा होगा, है ना, ये इसका डबल है that means ये इसका आधा होगा। ये अगर 48 है तो ये 24 होगा तभी तो टू Ratio वन आएगा। तो 36 में से ऑप्शन में कितना माइनस करें कि 24। जिसको ये समझ में नहीं आता है, बहुत बच्चे बोलते हैं कि नहीं ये कॉन्सेप्ट जो है ऑप्शन से पुट करने में टाइम ज़्यादा लेता है, तो तरीका यही है कि copper divided by zinc minus x, ये मेथड है जो हम लोग बुक में पढ़े हुए हैं कि कितना जिंक माइनस किया जाए कि Ratio कितना हो जाएगा टू बाई वन हो जाएगा। अब आपको क्रॉस मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। ये हो जाएगा आपका 48, ये हो जाएगा 36 टू हो गया 72, ये हो गया माइनस का आपका कितना टू एक्स। इसको इधर लेंगे, इसमें से माइनस करेंगे तो आपका आ जाएगा माइनस का 24 इक्वल टू हो जाएगा माइनस का टू एक्स। क्लियर। आठ चार बारह, चार दो छः और एक सात, बहत्तर आपका आ चुका है। तो x is equal to तब जाके आएगा बारह, तब जाके होगा बारह, यानी कि ये स्टेटमेंट आपको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन का करना पड़ेगा। यहाँ से डायरेक्ट करेंगे तो टाइम ज़्यादा बचता है। मैंने आपको बताया कि ये काम आपको मेंटली करना है। देखो टाइम कैसे बचाएंगे, सात यूनिट चौरासी, एक यूनिट बारह, ये हो गया आपका अड़तालीस, ये हो गया आपका छत्तीस, फोर्टी एट थर्टी सिक्स लिख लो और दिमाग से सोचो कि कॉपर में से कितना माइनस करेंगे कि टू Ratio वन हो जाए, यानी कि ये डबल है, ये अगर मेरा डबल है that means इसका आधा यहाँ पे आना चाहिए। तो 24 कब आएगा, जब 36 में से हम कितना माइनस करेंगे, 12 को माइनस करेंगे तो मेरा 24 आ जाएगा। ठीक है, शॉर्टकट तरीके से जितना टाइम बचा सकते हैं वो आपके हाथ में है, सोचना कैसे क्वेश्चन को सोच सकते हैं आप। ठीक है, तो इसका एक क्वेश्चन और देखते हैं कि कैसा होता है, आपका कॉन्सेप्ट हो सकता है उससे और भी ज़्यादा क्लियर हो। ठीक है दोस्तों, आपके सामने क्वेश्चन लिखा हुआ है कि 80 kg of a mixture having copper and zinc कितना फाइव is to three. तो जैसे मैंने आपको बताया था कि 80 kg दिया हुआ है और Ratio कितना दिया हुआ है फाइव is to three, यानी कि आठ यूनिट जो है कितने के बराबर है, 80 के बराबर है। आठ यूनिट हो गया 80 किलोग्राम के बराबर। एक यूनिट कितने किलोग्राम के बराबर हो गया, 10 किलोग्राम के बराबर हो गया। ओके, तो अगर कॉपर की बात करें तो कॉपर कितना होगा, कॉपर हो जाएगा आपका 50 किलोग्राम, है ना, और जिंक आपका कितना हो जाएगा 30 किलोग्राम।
ठीक है, क्योंकि एक यूनिट हो गया 10 के बराबर, तो 10 को हम क्या करेंगे, 5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा 50, और 10 को हम 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा 30, यानी कि कॉपर और जिंक मेरा अलग अलग क्वांटिटी आ चुका है 50 किलोग्राम और 30 केजी का। अब यही तो ये बोल रहा है कि क्या how much zinc must be added, यानी कि जिंक में कितना और ऐड किया जाए। अब ध्यान से समझेंगे आप, ये हो गया कॉपर, ये हो गया जिंक, ये है 50, ये है आपका 30। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। बोल रहा है कि कितना और जिंक ऐड किया जाए इसमें such that ratio of copper and zinc becomes one is to one, यानी दोनों बराबर कब होगा, तो दोनों बराबर तभी होगा जब ये 50 है और ये भी क्या हो जाए 50 हो जाए। तो 30 में कितना ऐड करने पर 50 होगा, तो आंसर क्या होगा 20। इसमें अगर हम 20 को ऐड कर देते हैं तो ये हो जाएगा 50, ये भी हो जाएगा 50, Ratio हो जाएगा कितना one is to one. Clear है। तो आपने ये देखा कि फर्स्ट क्वेश्चन जो था फर्स्ट टाइप, उसमें क्या था, आपको Ratio निकालना था। सेकंड क्वेश्चन में क्या था, Ratio दिया हुआ है, क्वांटिटी निकालना था। क्लियर। अब इसका थर्ड क्वेश्चन बात करने वाले हैं कि थर्ड क्वेश्चन में क्या ऐसा ट्रिक लगाया जाए, यानी कि लेवल नंबर नेक्स्ट आने वाला है। ठीक है दोस्तों, ये क्वेश्चन सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जितने भी मैंने अभी आपको इस वीडियो में क्वेश्चन कराया। टाइप नंबर 3 है ये, यानी कि यहाँ मैं लिख देता हूँ टाइप 3 है ये। टाइप 1 बेसिक था जिसमें कितना निकाला गया कि Ratio इतना हो जाए, दो क्वेश्चन उसमें हमने कराया था, दो क्वेश्चन हमने कराया था इससे प्रीवियस क्वेश्चन जिसमें कि Ratio आपको दिया हुआ था और कितना मिक्स किया जाए कि Ratio इतना हो जाए या कितना निकाला जाए कि Ratio इतना हो जाए। ये एक अलग ही लेवल का क्वेश्चन है, ये CGL में आ चुका है। क्वेश्चन दिया हुआ है कि ratio of container A and B is three is to two. आप ध्यान से समझेंगे, दो कंटेनर है, जैसे हम मान लेते हैं एक कंटेनर ये है, ठीक है, और दूसरा कंटेनर इससे थोड़ा सा छोटा है क्योंकि थ्री Ratio टू दिया हुआ है, तो इसमें मान लीजिए कि थ्री है, इसका क्या है टू Ratio दिया हुआ है। इस कंटेनर का नाम ए है, इसका नाम क्या है बी है। If 20 litre is removed from total mixture, अब ये बोल रहा है कि इस दोनों में से, अच्छा इस क्वेश्चन में प्रॉब्लम क्या है, बच्चे कंफ्यूज क्यों होते हैं, क्योंकि ये बोल रहा है कि 20 litre remove from total mixture, जबकि मेरे पास टोटल मिक्सचर है नहीं, उसमें से 20 लीटर निकालने के लिए बोल रहा है ये। तो यही इस ये जो लाइन दिया हुआ है, इस लाइन को मैं अंडरलाइन कर देता हूँ, ये जो लाइन दिया हुआ है ये इस क्वेश्चन का सबसे पावरफुल लाइन है। ये लाइन जिसको समझ में आ गया उसके बाद क्वेश्चन बनाने में कोई टाइम नहीं लगेगा। अब ये बोल रहा है कि if 20 litre is removed from total mixture and 20 litre added to container B, यानी कि दोनों में से निकाला, अगर हम इन दोनों में से बोल रहा है कि 20 लीटर निकाल लो और बी वाले में क्या करो मिला दो, ठीक है, तो Ratio कितना हो जाएगा उसका बराबर हो जाएगा, यानी कि वन is to one हो जाएगा। तो आपको बोल रहा है कि then value of A was, तो ए का पहले क्वांटिटी कितना था, पहले क्वांटिटी का मतलब इसमें पुट करने के लिए बोल रहा है क्योंकि पहले का Ratio मेरा ये है। अच्छा, अब मैं ये बताना चाहता हूँ कि ये जो लाइन दिया हुआ है 20 litre is removed from total mixture, इसका मतलब क्या होता है, अगर मेरे पास इस बर्तन में टोटल मिक्सचर नहीं पता है तो भी हम निकाल सकते हैं, क्योंकि Ratio तो पता है ना मेरे पास, इसका मतलब 5 में से ही तो निकालेगा। यानी कि अगर मान लीजिए मेरे पास इसमें दिया हुआ है तीन, तीन Ratio, इसका कितना है 2, तो 5 में से ही निकलेगा, 5 इजकल टू कितने के बराबर हो जाएगा, 20 के बराबर होगा। हम मान लेते हैं कि मेरे पास जो मिक्सचर है वो कितना है 5 है Ratio में, यानी कि 5 यूनिट है, तो 5 यूनिट जो है पाँच यूनिट हो गया कितने के बराबर, बीस लीटर के बराबर। एक यूनिट कितने के बराबर हो गया, चार लीटर के बराबर। ध्यान से समझेंगे, इसका मतलब पहले में से कितना निकलेगा बारह, दूसरे में से कितना निकलेगा आठ। अब आप देखेंगे तो पहले में से निकला बारह, दूसरे में से निकला आठ, तो बारह आठ बीस हो गया, बीस लीटर निकल चुका है। क्लियर है बात यहाँ तक? तो जब कभी भी ऐसा क्वेश्चन आता है तो आपको क्या करना है, अब मैं इसको जरा रब कर रहा हूँ, अब मैं बताता हूँ आपका पूरा इसका कॉन्सेप्ट। डायग्राम हमने इसलिए बनाया था ताकि आपको और भी क्लियरिटी समझ में आए। आपको कुछ नहीं करना, A ratio of container A and B दिया हुआ है तीन अनुपात दो। If twenty litre is removed from total mixture, तो आप ये मान के चलो कि आप एक, आपके पास जो मिक्सचर है वो कितना है, पाँच यूनिट है। क्लियर है? तो पाँच यूनिट हो गया आपका बीस लीटर के बराबर, एक यूनिट हो गया आपका कितना, चार लीटर के बराबर। तो ए का जो मात्रा होगा ए का वो कितना हो जाएगा, चार गुने में तीन, यानी कितना हो जाएगा आपका बारह, बारह लीटर हो गया। और बी का जो मात्रा हो जाएगा वो कितना निकलेगा, बी में से आठ लीटर निकलेगा। बारह आठ बीस मेरा आ चुका है। क्लियर है? अब हम क्या करेंगे, देखिए अब इसको बनाना पड़ेगा मुझे एक्स लेके, क्योंकि अब बिना एक्स का नहीं बनाएंगे तो इसमें क्या बोल रहा है कि दोनों में से निकाला गया और बर्तन बी में मिला दिया गया। तो इसको कैसे बनाया जाएगा, अब अब इक्वेशन सेटअप होगा three x divided by two x, three x divided by two x, ठीक है। पहले में से कितना निकला बारह, ध्यान से देखना है। दूसरे में से कितना निकला आठ, यही तो आप बोल रहा था। अब आप देखिए लैंग्वेज, अब मजा आएगा क्वेश्चन समझने में। Ratio of container A and B three to two, तो थ्री टू टू हमने ले लिया। If twenty litre is removed, removed मतलब माइनस, ठीक है, फ्रॉम टोटल मिक्सचर। तो हमने जो <clears throat> ये जो निकाला है ये इसीलिए निकाला है कि पहले में से कितना निकला और दूसरे में से कितना निकला ये पता होना चाहिए। ये पता चल चुका है कि पहले में से निकला बारह, दूसरे में से निकला बी आठ, तो बारह आठ क्या हो गया, बीस लीटर निकल चुका है, ठीक है। और ट्वेंटी लीटर बोल रहा है कि बर्तन बी में मिला दिया गया, ये देखिए, and twenty litre added to container B, then ratio becomes one is to one. बस बन गया question, ratio becomes one is to one. इसका कॉन्सेप्ट कितना बढ़िया होता है, जब आप पूरा कैलकुलेट करेंगे तो देखिए क्या निकलेगा इस पर, ये होगा थ्री एक्स माइनस ट्वेल्व और ये हो जाएगा थ्री एक्स प्लस ट्वेल्व, हमेशा यही होता है। ये हो जाएगा टू एक्स प्लस कितना हो जाएगा आपका ट्वेल्व इक्वल टू हो गया one by one, cross multiply कर देंगे आप तो थ्री में से टू गया। अब शॉर्टकट शॉर्टकट तरीका क्या होता है, थ्री एक्स में से टू एक्स चला गया तो क्या बचा एक्स, ये शॉर्टकट तरीका बनाने का, ठीक है। अच्छा ये है आपका कितना माइनस का ट्वेल्व, ये हो गया आपका प्लस का ट्वेल्व, तो जब उधर जाएगा तो क्या होगा, ये भी हो जाएगा उसका माइनस का। चलिए मैं कॉन्सेप्ट बता ही देता हूँ, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये होगा थ्री एक्स, ये होगा आपका माइनस का ट्वेल्व, फिर वन से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये होगा टू एक्स, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा आपका प्लस का ट्वेल्व। ये इधर आया तो थ्री एक्स में से टू एक्स गया तो एक्स बचा, ये इधर आया तो प्लस हो जाएगा, तो बारह और प्लस बारह कितना हो जाएगा आपका चौबीस। अब मेरा एक्स का वैल्यू कितना आ गया है चौबीस। अब यही तो बोल रहा है कि the Value of A was, A का पहले क्वांटिटी कितना था, तो पहले का Ratio कितना दिया हुआ है, टू दिया हुआ है, टू से हम क्या करेंगे, ए का बोल रहा है ना आपको, तो थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे हम, यानी कि बहत्तर लीटर आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। अगर ये पूछता कि the value of B was, पहले बी का वैल्यू कितना था, तो चौबीस को हम क्या करते, दो से मल्टीप्लाई कर देते, यानी कि पहले बर्तन में जो क्वांटिटी था, जो भी है मिल्क या जो भी उसमें होगा वो बहत्तर लीटर था, ठीक है। अगर बी की बात करते तो चौबीस को दो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो अड़तालीस लीटर। टोटल क्वांटिटी की बात करेंगे, आप देखिए कितना बढ़िया क्वेश्चन बना, यानी मेरे पास मिक्सचर नहीं था लेकिन फिर भी हमने मिक्सचर को निकाल लिया, ठीक है। ए में आपका आ गया बहत्तर लीटर और बी में आपका कितना आ गया, चौबीस को दो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो अड़तालीस लीटर। अगर आपको ये पूछा जाए एग्जाम में कि टोटल मिक्सचर कितना था एज ए क्वांटिटी, क्योंकि ये Ratio था, और टोटल मिक्सचर कितना था तो कितना हो जाएगा, आठ दो दस, सात चार ग्यारह और एक बारह। टोटल मिक्सचर मेरे पास कितना था, एक सौ बीस लीटर था। तो यहाँ से तीन क्वेश्चन बनेगा, value of A was, value of B was and total mixture. तीन क्वेश्चन आपने यहाँ पर देखा कि इस, इस टाइप से क्वेश्चन अगर पूछा जाए कि इतने में से टोटल में से निकाला गया, तो हम क्या करेंगे, Ratio को ही टोटल मानेंगे, ठीक है। This is equal to total, उसको पहले बांटेंगे, फिर बर्तन बी में उसको मिला दिया गया। तो इस टाइप से क्वेश्चन जब भी पूछता है तो इसका लेवल ज़्यादा हो जाता है।